अधिमित्रों, प्रोग्रामिंग एंसी, हुजराती वीडियो सीरीज मां हुँ डॉक्टर रस्विन डोबरी आपनो स्वागत करूछू आ वीडियो मां आपडे फाइल हैंडलिंग फंक्षन फ्राइट विशे वाद करीशू आपेला आपडे त्राण अलग-अलग टाइपना फंक्षन्स फाइल हैंडिंग ना लिधा था एफ-get-c, f-scan-f, आने त्यार पहची आपडे f-get-s अब या चौथू फंक्षन छे जेनों उप्योग आपडे फाइल मां डेटा राइट करोओ तो कही रिते करी शेके पना यहां f-write फंक्षन छे थोड़ूक अलग फंक्षन छे बीजा आगलना फंक्षन करता करनके f-write फंक्षन थी आपडे चे डेटा राइट करिये छे यी दो प्रतम पेल आपडे इंट्रोड़क्षन छोए के f-write फंक्षन जे छे यानों उप्योग डेटा ने ब्लॉक मां राइट करवा मां डेता ही शे ब्लॉक अपडेटा कहने के वाई पहली वस्तू तो ब्लॉक अपडेटा एटले शुदार्व के आपडे कोई एक student नो कोई एक employee ही शे तारो के तो employee ID, employee name, department, salary, birth date, mobile number तो आ एक employee नो ब्लॉक ब्लॉक एक अपडेटा आपडे फाइल मां राइट करवा मां यानी पन बाइनरी मोड थी त्यारे आपडे f-write फंक्षन नो उप्योग करे शूँ बिजीरी त्या आपड़ कही है तो f-write फंक्षन नो बाइनरी फाइल क्रियेट करवा माते था शे अब तमने simple example आप के file handling नी अंदर जनरली आपने बे प्रकानी file क्रियेट करिये शे एक text file और एक binary file अब यह एक live example तमने बताओ के आपने पहला ना वीडियो मां आपने जो ही गया था के आपने apps कहने function थी आर इतनो एक आपने student इतनो डेटा स्टोर करियो तो आपने पहला ना वीडियो मां तमें apps कहने अपनो वीडियो जो ही रीफर कर जो है तमने ख्याला आपकार नो एक student नी मांक्स इतनो डेटा आपने स्टोर करो है formatted data तो apps कहने function थी आपने पहला एनो रोल नंबर एनो नेम पछी 5 subject ना मांक्स त total percentage आने result आपने store कर ईह तो आपने text file create करिया से text file आपने डेटा श्टोर करियो तो आपने text file ना में ओपन कर शो ही री देखा से पन जारें आपने file handling function ने लेके एक right थी जारें a corporate binary file create करिये से लेके file आपने binary mode पा create करिये से त्यारें यी file जनरली आ टो आपने देखा से तो यह आपड़े fwrite function थी एक employee नो data आपड़े राइट कर सु जह हमाँ employee नो id, employee नो naam, employee नो डिपार्टमेंट औन एनी salary तो आज ब्लॉक ओप data जे छे ही आपड़े binary थी store कर सु तो इ बाइनरी जे data छे ही क्यो डिस्प्ले था है आपणने तो इ बाइनरी नो data आपणने आर इतनो डिस्प्ले था से बिजू आप ए फाइल वच्चे सु डिफ्रेंच है तो के टेक्स फाइल तमें create करो पच्छी तमें यहने windows मा open करो तो यहनो data तमने as it is देखाए पंग binary फाइल ने अंदर data छे थोड़ोक आपनने बाइट फॉर्मेट मा जोआ हमालाई से जेती डाइरक्ली अपने एन रीड यूजर एन डाइरक्ली रीड करी शक्तो ना ते लेक सिक्यूरेटी पॉइट आफ यू तमें जो वो तो जो तमारो data binary format मा राइट थे लो हो है यह एफ राइट फंक्षन थी प्रोग्राम बनाऊ शो एम सेम जे फाइल रीड करवा माटे आपडे एफ रीड फंक्षन ना उपयोग करी न आ डेटा ची रीड करी सक्षो डाइरक आ डेटा रीड था शे नहीं तो एफ रीड फंक्षन नो हूँ वीडियो आवनारा वीडियो मां अलग थी समझावी एग्जामपल साथे आ वीडियो मां मात्रा आपडे जोई है के एफ राइट फंक्षन थी आपडे ब्लोक ओप डेटा बाइनरी मौड मां राइट करवा हो होई कोई पन फाइल मां तो कही रीट करी शक्ये तो ओरोल कंसेप एफ राइट फंक्षन न अब नेम अलग थी राइट करिये शे फाइट नामाग तुक मां आमा पीस ओप डेटा डेटा वाईज आपडे राइट करिये शे और यहां ब्लोक ओप डेटा एकद रेकोर्ड ने आखो ब्लोक के वामा आवेशे अचले आ टाइपनो ब्लोक आपडे एफ राइट फंक्ष फाइल मां राइट थी जाए तो यहनों काउंट रीटन करेशे और धरोके राइट करवा मां कहीं एरर आवे तो आपने आपने जे नंबर ओफ एलिमेंट्स आइपा होई यहना थी एक वेल्यू ओची रीटन करेशे वा एन नी वेल्यू सु छेही आपने इस इंटेक्स मां समझे जो आपने एफ राइट फंक्शन इस इंटेक्स जोए तो एफ राइट फंक्शन शू रीटन करेशे तो के जेतली आइटम इफाइल मां राइट करे यहनों काउंट आपने रीटन करेशे औने एफ राइट फंक्शन नो पहलो जे आर्गुमेंट्स होई शे पहलो प पेरामिटर मां size मां तमारे mention करवानी होई जनरल आपड़े size of operator थी mention करिये छे अने आपड़े किटली item किटला element फाइल मां write करवा जनरल आपड़े एक block एटले कि एक record आपड़े store करता है तो यह आपड़े any value 1 आपिये अने क्या write करवा होई तो फाइल पॉईंटर जे position होई ते position थी file मां write थसे तो अब PTR छे एक दुएम के PTR पॉईंटर छे जे आपड़े memory मां data चे यह राइट करवा होई यह आपड़े यह address मूखवान होई शे एटले का यह आपड़े structure एक structure variable नो data राइट करशू एटले structure variable एड्रेस यह आपड़े पास करशू आपड़े structure ने size आपड़े पास करशू एट ए टाइम आपड़े एक structure variable ने value राइट करवी छे एक element राइट करवी छे एक एलिमेंट राइट करवी छे यह यह वन आऊ से आनने त्यार पर छी file pointers चलो आपड़े example थी समझे सपोज आपड़े आपड़े पास करवी छे यह मा तरОन डेटारा राइट करेला छे पियलो रे कोड़े रमेस नो रेकोड़े बीजो करख भरेस से त्रीजो रेकोड मेस से आज यह आ जे बाइनरी फाया अंतर त्रहन रेकोडे चे अपन तोमी जो ओरिजनल डेटा आपक्स "-ेसा जार बाइनरी फोर्मेट माई डेटा आ टाइप नो देखाई शें तो अवे आपने जो है तो आपने एक ख्याल छे सीनी अंदर एक कॉंसेप स्ट्रक्चर नो सिखी गया तो स्ट्रक्चर शूँछे इस ग्रूप बपर डिफरन टाइप आप अवेल्यूस तो आपने स्थोल नो एक एंपलोई नो एक osaurs कर कर सकुल망ल disrupted Miche एक डेटानो बलाग पच बिजहाँ एंपलोई मत्डा रेकोर्च जलो छेंचे बिजहों डेटा बलाग तो पहला तो आपड़े स्ट्रक्चर डिफाइन कर शुँ तो के स्ट्रक्चर डिफाइन कर शुँ तो आपड़े इन्फोर्मेशन कही के स्टोर कर वी शे तो समझ वा माट यहां में हैडिंग आपेल अच्छे तो के इंटीजर आपने जोए तो में नी अंदर आपने स्ट्रक्चर डिफाइबल नी साइज यहना जिटला मेंबर छे एनी साइज नो टोटल होए तो employee id integer चे यहले 2 bytes, name character अग्वाइबल चे यहले 20 bytes, again department चे यहले 20 bytes अन्ने long integer चे यही 4 byte occupy करे अन्नो आपने total करिये तो total 46 bytes, यहनो मिनिंग है कि एक employee नो record एक employee नो block आपने फाइल मा राइट करो होए तो indirectly आपने 46 bytes राइट करवानों actually binary file मा आपने आप फार्मेट मा देखाई से, तो चालो आपड़े जुए का आप डेटा कही रीते राइट था से तो void main मा आपड़े file pointer declare करशू, त्यार पच्छी जे आपड़े यहां structure declare करियूशे, आ structure नो variable आपड़े main मा देकलेर करशू, struct empe e, अब एक e variable जे structure variable छे, एक employee नो record छे रिप्रेजेंट करेश, आपड़े शू करशू, एक एक record छे फाइल मा श्टोर करशू, त्यार पच्छी जे फाइल क्रियेट करवी छे नो, path आपड़े लेवा माटे यहां character रे लिधो छे, औने एक continue choice पुछवा माटे, user नी choice माटे आपड़े CH ली दो छे, औने जो आपड़े count चेक, अपर थम आपड़े user ने, जे location उपर आपड़े फाइल क्रियेट करवी छे, location आपड़े जे फाइल क्रियेट करवी छे, ये user पासे थी mark छू, जेने आपड़े path मा श्टोर करशू, त्यार पची F open function थी, आपड़े, जे W लगता है, जे राइट मोड, औने जो एपेंड मोड मा क्रियेट करवी होई तो ए लगता है, और या, A, B येनो मिनिंग, A means append, ये जे फाइल आपड़े मेंचन करी सी, एपेंड मोड मा उपन था से, याने B means binary, तो आपड़े, A, B नो मिनिंग थाई शे, append binary file, और थारो के आपड़े, तमारे right mode मा उपन करूए, तो या, WB लखी शको, बीजो या, WB, W एटले right, औने right binary mode, तो आपड़े मेंचन करी शक्के, जो successfully file create थाई, तो या, Fp pointer पॉइंट कर से, और जो file create नहीं थाई, तो येमा null return थाई, तो आपड़े message आप याने program चे, exit करी देशू, त dual loop आपड़े एटला माटेली दूशे, कानके आपड़े, यूजर नी choice प्रमाने, यूजर नेम थाई, मारे एक employee, बी employee, तान employee, पांच employee, नो record शी, फाइल मा श्टोर करोशे, तो यूजर नी choice प्रमाने आपड़े record श्टोर करी शक्षू, तो ये पहला do, पहली वक्त, enter employee id, सपोज आप प्रूग्राम एक्जीक्यूट कर्शू, तो आपने आर इतनो screen, output screen बताऊ से, पहला आपड़े path, सपोज c colon aswin, folder मा sample.txt नामनी फाइल आपड़े, create कर्शू, येनी अंदर, enter employee id, अने अपने ख्याल चे के, ये आपड़े, जे structure variable चे, येनो, eid मा स्टोर करोशे सपोज रमेश से ही, e.name मा स्टोर था से, enter department, e.department, so HR department येना स्टोर था से, बीजू, जारे आपड़े कोई string अथवा character scan करता हूए, जारे ये वच्चे आपड़े fflush stdn मुखी है ये जे थी, आनि उपरना statement मा ये data एंटर था, फशी कोई enter की प्रेस करें, तो e scan direct ना था ही जाए, आनि आस statement skip ना था, इतले buffer clear करवा माटे आपड़े fflush नो use करिये जे जे आगल ना वीडियो मा आपड़े explain करे लूँ छे, त्यार पछी gross salary जे चे 25,000, तो e.gross salary variable मा स्टोर था से, तो आरे थे friends आपड़े structure variable e नी अंदर बधो data, एटले के एक employee नो record आ हवे आने आपड़े file मा write करवान हो छे, तो file मा write करवा माटे शू करशू तो fwrite अने जे structure variable e छे एनू address पास करशू, address इटले, address इटला माटे कांके एना जितला element छे एनो data एक block बन छे, अने block एटले आपड़े 46 byte जे आपड़े जोई आगल, तो 46 byte जे छे ए एक साथे file मा write साइज शू हो छे, तो के size of operator थी struck emp, खनके e variable ची क्या structure नो छे, struck employee, तो 46 byte जे ची एक टाइम राइट करवाना छे, केटला element राइट करवाना छे, तो के एक अध structure variable आपड़े राइट करवाना छे, ओके यहना member घणा बदा छे, पन एक चूली क्यावाई एक structure element, तो या वन आ तो आरी ते मित्रों पहला एक structure variable मा चार ही value आपड़े श्टोर करशू, इस structure variable आपड़े फाइल मा राइट करशू, इस successful राइट थे ही जाई, तो इटला elements राइट थे हा से, रीटन था से, अने त्यार पच्छी एक message आऊ से, एक record has been successfully created, इटला record राइट थे ही जा, त्यार राइट थे हरी वक्ते नव एंप्लोई ID, सपोज 102, विजु नाम पूचे हरेश, त्यार पचे मार्केटिंग 35,000, तो आरी ते same data जे छे ही, same structure variable मा आपड़े राइट करशू, इस structure variable एक टला 46 byte छे ही पाशी फाइल मा राइट थे हरी पाच्छू, यूजर ने choice पूच से, do you want to continue, आरी ते यूजर जिटली वाई, यह सापसे एटला रेकोर्ड यूजर पासे थी input कराऊ से, एटला रेकोर्ड जे छे ही, फाइल मा बाइनरी मौड मा राइट थे, जारे नो आपसे, त्यारा मैसे जाय वी जासे, कि फाइल has been successful created, तो मित्रो आपड़े जे इंपूड क आपड़े डिकलेर करूब पड़ से, आपड़े आखा structure variable ने फाइल मा राइट करिये छे, एक structure variable आपड़े डिकलेर करिये, तेरा आपने ख्याल छे के structure is a group of different type of data, तो employee, एक employee नी information मा एनो employee ID आउसे, employee name आउसे, department आने gross salary, आने त्यार पछी structure defined थे या पछी main नी अंदर अब हुआ आपड़े डिकलेर कर सो, अटले के इ वेरियाबल आपड़े employee structure नो डिकलेर कर सो, एक ए ए टाइम एक employee नी information सो मैने शक्या राइट करिशे, ले ही नी पासा, E.employe ID, E.name, E.dapartment, E.grass salary, तरपके आपनें जोयु ते परमाने, यूजर पासे थी path गेट करा हुश, ए फाइल पाथ उपर आपडे फाइल छे इए प्रियेट करशू और यह आपडे राइट मॉड इटले राइट मॉड मां फाइल ओपन करवी अन्य यह पन बाइनरी मॉड मां तो यह डबेल्यू बी था है जो यह बी तमें रिमू करी नाको तानों मिनिग हैं कि आपडे टेक्स पर जनरली आपड़े जी त्यार फंक्षन जो ए इसी एफ राइट फंक्षन आने एफ राइट फंक्षन नो mostly यूज जी बाइनरी फाइल क्रियेट करवा माटे थाई छे जो फाइल सक्सेस्पुली क्रियेट नो थाई तो नल रिटन थाई तो एरर आपके ने प्रोग्राम ए employee id जे छे ए इनपूट कराऊ उसु जे eid मा स्टोर शाशे त्यार पची name input कराऊ शु इडाट नीम मा स्टोर शाशे त्यार पची employment त्यार पची gross salary और इते आखा इवेरियबल नी अंदर structure variable माँ डेटावी जाए पची f right फंक्षन थे आपड़े जे structure variable छे नो address पास कर चू आछे स्ट्रक्टर से इप्रम्णा आपने काॉंट करिऊ तो आएंहां निए स्ट्रक्टर वेर्याबल्स साइज़े यह 46 bytes एक रेकोर्ड स्टोर करवा माटे 46 bytes फाइल मां write थासे है तो कि एक रेकोर्ड आपडे write करिये शे तो कि एक रेकोर्ड आपडे write करिये शे कई जिग यह तो कि फाइल पॉइंटर मां अने 13 पच्छी मैसे जाओ से पच्छी मैसे जाओ से डू यह तो कंटिन्यू यह और नो वाई प्रेस कर सो CH मां हो से पाच्छी वाइल मां कंडिशन टू थासे आज सेम प्रोसेस रिपीट थासे क्या सुधी रिपीट थासे तो कि जहां सुधी आपड़े यह साप शू सबकोज आपड़े रन कर यह प्रोग्राम सेम पाथ हूं आप शू सी कॉल अन श्विन ने अंदर सैंपल.txt नमनी फाइल आपड़े कर वे शे सपोज 101 employee aswin department mca salary for example 45000 थार पाची तो यह एप्ड़ेश do you want to continue yes employee 102.suppose परेश department like engineering gross salary for example 34000 थासे तो यह था सुद आपड़े वे पुल आपके आइडी नू नाम 103 आपके, employee name for example Harish, enter department for example BCA, अने gross salary for example 25,000, अवे सपोज त्रन रेकोर्ड आपने त्यारे फाइल मा राइट के रहा, अवे उन नो आपके रहा, अने जो अपने बारावस हो अटले, आरी त्रन रेकोर्ड आपने फाइल मा राइट के रहा, अपने के वा मोड म राइट के रहा, बाइनरी मोड मा, तो अवे आपने आने सपोज एक्स्पोरर मा थी जोए, कि फाइल कई रिते राइट थाई छे, तो तमें यह सेंपल, आपने सीकोल आना स्विन फोल्डर मा सेंपल.txt मा जोए, तो आ रिते फ्रेंड्स जे डेटा छे, यह 46 बाइट, 46 ब जेनों डिटेल मा एक्स्प्लेनेशन आवनार वीडियो अलग थी, फ्रीड फंक्षन नो बनावीश, पन आ जे, त्यारे जे में आ सोर्स कोड तमने एक्स्पेंग केरो, आ सोर्स कोड आ वीडियो ना दिस्क्रिप्शन पार्ट मा पनू लिंक मा अप्लोड करी देश, जे त जे तम्हें डाउंलोड कर याने प्रैक्टिस करी सक्षो, जेस्ट अत्यारे तमारा रेफ्रेंस माटे के एफ रिड फंक्षन थी आ फाइल रीड करवा माटे पन आपने सेम प्रूफ तो अत्यारे तो खाली इटा रीड करवा माटे जे बताऊ चु डीटेल मा एफ रिड फ तो यहां आपड़े पाथ हपपानों छे के कई फाइल तमारे रीड करवी से तो के c.aswin नी अंदर जे sampled.txt फाइल छी आपड़े रीड करवी से जहू तमें एंटर आप शो तो आपड़े जे डेटा जे आपने टेक्स फाइल माँ प्रोपर नती देखा तो जे आपने आपड़े राइट फंक्शन हो यूज करियो अन्ने आ टेक्स फाइल तमें कोई पन व्यक्ति ने आपो जे अंदर नो डेटा रीड नहीं करी सके पन जेनी पास या एफ रीड फंक्शन वालोग प्रोग्राम से इधा डेटा चे प्रॉपरली रीड करी सक्षे तो सिक्यूर ब्लॉक मां कई रीड राइट थाए बाइनरी मोड मां तेना विशे आपड़े डिस्टोस करियो तो आचारा को मित्रो आ वीडियो आपने पसंदाव से याने जे कॉंसेप जे खास फाइल हैंदलिंग नो छे याने यामां ये एफ राइट आने एफ रीड फंक्शन थी जे बाइनरी फाइल करियेट कई रीते थाए तेना विशे आपड़े डिस्टोस करियो आउनारा वीडियो मां आपड़े एफ रीड फंक्शन विशे बात करी शू के बाइनरी फाइल रीड करियो ही तो कई रीते थाए तो मित्रो आ वीडियो ने मैक्सिमम अपना मित्रो ने श करीशक्षों तुमारा लेप्टोप मां आने प्रेक्टिस करीशक्षों तो थेंक यू थेंक यू वेरी मुच फ्रेंच